और अब बात करेंगे बॉलिवूड सितारों पर आयकर विभाग के छापेगे। आयकर विभाग ने अभिनेत्री तापसी पन्नू और फिल्म डेरेक्टर अनुराक कश्य पर शिकंजा कसा। दोनों से कल 11 घंटे पूचताच हुई, आज फिर इन दोनों से तारोडे पूचताच के लिए इने बुलाया गया है। फिल्म डेरेक्टर अनुराक कश्य और अभिनेत्री तापसी पन्नू ये दोनों ही आयकर विभाग के निशाने पर हैं। आयकर विभाग ने कल अनुराक कश्य और तापसी पन्नू समेत फेंटम फिल्म्स कंपनी से जुड़े लोगों के 22 ठिकानों परच्छापे मारे। आयकर ठीम ने लेंदेन से जुड़े कई रिकॉर्ड कबजे मिली है। कल जहां दोनों से 11 घंटे पूछता चली वहीं सरच अभियान आज भी जारी रहेगा। आज फिर से दोनों से पूछताज हो सकती है। सूत्रों के मताबिक अनुराक कश्यप के ओफिस में अभी भी सरच अभियान जारी है। इसे पूरा होने में तीन दिन का वक्त लग सकता है। पूरा की टीम ने दोनों से होटेल के अलग-अलग कमरों में लंबी पूछताच की। इस पूछताच पर कॉंग्रेस ने कहा है कि ये आईकर च्छापे मोधी सरकार के खिलाफ बोलने का नतीजा है। च्छापे को बदले की कारवाई बताने पर कॉंग्रेस को सुचना प्रसारण मंत्री प्रकाश जावडे करने नसीहत दी। ये तो हद्ध हो गई जिसका भी बारे में इंकम टैक्स या जाच एजन्सिया को जानकारी मिलती है, क्रेडिबल उसी का जाच एजन्सिया जाच करती है और बाद में कोर्ट में ही मसला जाता है, ऐसा थोड़ा ही है। फेंटम कंपनी 2011 में नुरा कश्यप समेत चार लोगों ने मिलकर बनाई थी और 2018 में से बंद कर दिया गया। आयकर विभाग ने जब इसकी जाच की तो कई रटन मैच नहीं हुए और इसके बाद फेंटम फिल्म से जुड़े कई दफतरों पर चापे मारी की गई। वहीं तापसी पन्नू प्रॉपर्टी टेक्स को लेकर जाच के दाएरे में है।